हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। गवर्नमेंट परमानेंट vacancy आई है ट्रेंड GRADUATE TEACHERS के लिए और दूसरा विज्ञापन POST GRADUATE TEACHERS का है। कुल पदों की संख्या 1613 है। डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन की तरफ से ये vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सैलरी 60,000 तक आप लोगों की यहाँ पर रहने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन किस राज्य का है और कैसे जो है अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशन, एज वगैरह सारी चीज़ें चेक करेंगे। सैलरी जो है वह भी हम दोबारा देखेंगे। सबसे पहले जो है आप लोगों को बता दूं, दो विज्ञापन है एडवर्टीजमेंट जिसमें चौदह सौ बहत्तर वीकेंट POST GRADUATE TEACHERS के लिए हैं, आर्ट्स, साइंस, हिंदी, संस्कृत। दूसरा जो विज्ञापन है तो उसमें कुल जो पद हैं POST GRADUATE TEACHERS के 141 है वैकेंसीज, ठीक है। तो ये 141 vacancy और यहाँ पर 1472 vacancy जो कि ट्रेंड GRADUATE TEACHERS के लिए है। पे स्केल की अगर हम बात करें तो 60,000 से भी अधिक सैलरी आपकी रहने वाली है। 14,000 से लेकर 70,000 तक सैलरी रहेगी, इंक्लूडिंग ग्रेड पे भी जो है इंक्लूड होगा 8,700। तो काफी अच्छी सैलरी रहेगी। थंबनेल में मैंने 60,000 लिख दिया है, लेकिन इससे अधिक सैलरी आपकी बढ़ने वाली है। क्वालिफिकेशन यहाँ पर कही है GRADUATE TEACHERS के लिए, आर्ट्स या साइंस के जो भी कैंडिडेट हैं, तो GRADUATE TEACHER आर्ट्स के लिए 50% मार्क्स के साथ में ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएट हो आप, साथ में जो है बीएड होना चाहिए। इसी तरीके से साइंस के कैंडिडेट के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड, ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। तो ये जरूरी क्वालिफिकेशन थी ट्रेंड GRADUATE TEACHERS के लिए। POST GRADUATE TEACHERS की अगर हम बात करें तो सैलरी और भी अधिक है। स्केल ऑफ पे 22,000 से लेकर 97,000 तक आपकी यहाँ पर सैलरी है। ग्रेड पे जो है 11,800 है। उसके बाद जो है देख लेते हैं हम यहाँ पर qualification. The applicant must be a postgraduate in concerned subject with at least 50% marks. Post graduate आप हो 50% मार्क्स के साथ में, बीएड होना चाहिए और साथ में ये भी कहा गया है कि वह सब्जेक्ट आपने डिग्री लेवल पर पढ़ा हो, यानी ग्रेजुएशन में आपके वो सब्जेक्ट रहा हो जिससे आपने मास्टर डिग्री की है। तीसरी कंडीशन जो है यहाँ पर, in case of Assamese medium school, Bengali medium school, तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने आसामीज और बंगाली मीडियम से पढ़ाई की है वो आप देख लेंगे। हिंदी मीडियम स्कूल्स के आप देखें कि हाई स्कूल में आपने हिंदी लैंग्वेज पढ़ा हो। इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट देख लें कि हाई स्कूल में आपने इंग्लिश पढ़ा होना चाहिए। तो vacancy जो है कहाँ से आई है, क्या बाहरी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं? गवर्नमेंट ऑफ आसाम की तरफ से ये vacancy है। Office of the director of education BTC Kokrajhar, 13 फरवरी 2024 को एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। तो यहाँ पर जो है फ़र्स्ट लाइन में ही लिखा है, application are invited from eligible Indian citizen as defined in article 5 to 8 of the Constitution of India and permanent residents of Assam. तो ऐसे कैंडिडेट जो कि परमानेंट रेजिडेंट्स हैं असम के, वही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाहरी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर पाएँगे। यही चीज जो है ट्रेंड GRADUATE TEACHERS का जो एडवर्टीजमेंट है उसमें भी ये लिखा हुआ है, article 5 to 8 of the constitution of India and permanent residence of Assam. बस ये लाइन से जो है बाहरी राज्य के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। बाकी काफी अच्छी जो है vacancy है, सैलरी आप देख सकते हैं काफी अच्छी है। तो जो भी असम के कैंडिडेट हैं बिल्कुल फॉर्म फिल करें। इतनी अच्छी जो है वो vacancy हर बार नहीं देखने को मिलती है। डिटेल में जो है एडवर्टीजमेंट पढ़ने के लिए सबसे पहले आप लोगों को मेन वेबसाइट पर जाना है। LINK आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल्कुल प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, education Bodoland dot government dot in. सबसे पहले मेन वेबसाइट पर चले आना है, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन। यहाँ पर जैसे ही आप नीचे आएँगे तो आप लोगों को एडवर्टीजमेंट दिखाई दे जाएगा। रीड ऑल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर अलग-अलग दोनों ही नोटिफिकेशन के बारे में दिया हुआ है, डाउनलोड कर सकते हैं, post graduate teacher recruitment and graduate teacher recruitment. ठीक है, इससे पहले जो है प्राइमरी स्कूल के लिए भी जो है vacancy यहाँ से जारी की गई थी। तो ये परमानेंट गवर्नमेंट job रहने वाली है। जो भी असम के कैंडिडेट हैं अप्लाई करें, और अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं आप लोगों की भी vacancy बिल्कुल जारी होगी। जैसे ही जारी होती है आप लोगों को सूचना वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। रेगुलर बने रहें चैनल पर। Thank you.